स्वागत है बच्चों आप सभी का आपके अपने चैनल Sanskrit ki Pathshala में। आज हम Class 9 का Chapter 3 लेकर के आए हैं, Godohanam. इस पार्ट की वीडियो जो है हम पहले पार्ट 1 इसका बना चुके हैं, जिसमें हमने 3 दृश्य कर लिए थे। अगर आपने वो नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। तो शुरू करते हैं चतुर्थम दृश्यम। कुंभकारः घटनाया रचनायाम लीनः गायति। कुंभकार जो है कुम्हार घड़े को बनाने में लीन होकर गा रहा है। ज्ञात्वापि जीविका हेतु रचयामि घटना अहम जीवनम भंगुरम सर्वं यथैष मृत्तिका घटः। क्या कहता है वो कि यथा एषः, जैसे यह मृत्तिका घटः मिट्टी का घड़ा, सर्वम जीवनम भंगुरः, वैसे ही जो सारा जीवन है वो भंगुरम टूटकर जो है समाप्त होने वाला जानकर, ज्ञात्वा अपि जानकर भी, जीविका हेतु जीविका के लिए घटना अहम रचयामि मैं घड़ों को बना रहा हूँ। तो क्या अर्थ हुआ इसका कि जैसे मिट्टी का घड़ा कभी भी फूट सकता है, वैसे ही हमारा जीवन जो है वो कभी भी समाप्त हो सकता है। यह सब जानते हुए भी अपना जीवन चलाने के लिए मैं घड़ों को बना रहा हूँ। चंदनः नमस्करोमि तात, कि तात प्रणाम करता हूँ। पंचदश घटान इच्छामि, 15 घड़े चाहता हूँ। किम दास्यसि, क्या दोगे? देवेश कहता है कथम न, कैसे नहीं, विक्रणाय एव एते, ये सारे बेचने के लिए ही हैं। गृहाण घटान, घड़ों को ले लो। पंचशतो उत्तर रुपयकानि च देहि, और 500 रुपये दे दो। चंदनः कहता है साधु ठीक है, परम मूल्य तो दुग्धम विक्रिय एव दातुम शक्यते, कि लेकिन मूल्य तो दूध बेचकर ही दे सकता हूँ। देवेशः क्षम्यताम पुत्रः, कि तो बेटा माफ करो, मूल्यम बिना तु एकमपि घटम ना दास्यामि, कि मूल्य के बिना तो एक भी एक भी घड़ा जो है वो नहीं दूंगा। आगे मल्लिका कहती है, मल्लिका सर्वाभूषणम दातुम इच्छति, मल्लिका जो है अपने आभूषणों को देने की इच्छा करती है। तात यदि अधुनैव मूल्यम आवश्यकम, यदि अभी मूल्य जरूरी है तर्हि तो गृहाण एतत् आभूषणम, क्यों तो इस आभूषण को लो। देवेश कहता है पुत्रिके न अहम पाप कर्म करोमि, कि मैं पाप कर्म नहीं करूंगा। कथमपि न इच्छामि त्वाम आभूषण विहीनाम कर्तुम, कि आभूषण किसी भी सूरत में मैं तुम्हें आभूषण विहीन नहीं करना चाहता हूँ। न तो यथाभिलाषितान घटान, जितने घड़े चाहिए उतने ले लो। दुग्धम विक्रिय एव, कि दूध को बेचकर ही घट मूल्यम ददातु, घड़ों का मूल्य देना। उभौ दोनों कहते हैं धन्य असी तात धन्य असी, की तात जो है वो धन्य है धन्य है। पांचवा दृश्य आ गया।
मासा अनंतरम, एक महीने के बाद संध्या कालः शाम का समय है। एकत्र रिक्ताः नूतन घटाः सन्ति, एक जगह पर खाली जो है नए खाली घड़े हैं। दुग्ध क्रेतारः अन्ये च, और दूसरे दूध को खरीदने वाले ग्रामवासिनः अपरत्र आसीनः, दूसरी जगह बैठे हैं। चंदनः धेनुं प्रणम्य, धेनु को गाय को प्रणाम करके मंगलाचरणम विधाय, मंगलाचरण करके मल्लिकाम आयति, मल्लिका को बुलाता है। मल्लिके सत्वरम आगच्छ, मल्लिके जो जल्दी आओ। मल्लिका कहती है आयामी नाथ, नाथ आ रही हूँ। दोहनम आरभस्व तावत, तब तक आप जो है दोहना चालू कर दो। चंदन कहता है यदा धेनो समीपम गत्वा दोग्धुम इच्छति, चंदन जब गाय के पास जाकर दोहना चाहता है तदा धेनु पृष्ठपादेन प्रहरति, तब जो धेनु है वो अपने पिछले पैर से प्रहार करती है। आगे चंदनम पात्रेण सह पतति, और चंदन जो है बर्तन के साथ गिरता है। नंदिनी दुग्धम देही, और क्या कहते हैं कि नंदिनी की नंदिनी तुम जो है दूध दो। किम जातम ते, तुम्हें क्या हुआ है। पुनः प्रयासम करोति, और फिर से प्रयास करता है। नंदिनी च पुनः पुनः पाद प्रहारेण ताड़ित्वा, और नंदिनी जो है बार बार अपने पैरों से प्रहार करती है। चंदनम रक्त रंजितम करोति, और चंदन को जो है खून से लथपथ कर देती है। हाँ हतो अस्मि, और वो क्या कहता है कि अरे ये चित्कारम कुर्वन् पतति, और उसको हाँ हतो अस्मि चित्कारम कुर्वन् पतति, और वह चिल्लाता हुआ चिल्लाता है और गिर जाता है। सर्वे आश्चर्येन चंदनम अन्योन्यं च पश्यन्ति, सभी आश्चर्य से चंदन को और एक दूसरे को देख रहे होते हैं। मल्लिका चित्कारम श्रुत्वा, मल्लिका जो है चीख को सुनकर झटिति प्रविश्य, एकदम से प्रवेश करती है। और नाथम किम जातम, और कहती है कि नाथ क्या हुआ। कथम त्व रक्त रंजितः, कि यह तुम खून से लथपथ कैसे हो गए। चंदनः धेनु दोग्धुम अनुमतिम एव न ददाति, कि गाय जो है वो दोहने के लिए अनुमति ही नहीं दे रही है। दोहन प्रक्रियाम आरंभमाणम एव ताड़यति माम, कि दोहन की प्रक्रिया शुरू करते ही मुझे मार रही है। मल्लिका धेनुम स्नेहेन वात्सल्येन च आकार्य दोग्धुम प्रयतति, मल्लिका जो है गाय को प्यार से और वात्सल्य से पुकार कर दोहने की कोशिश करती है, किंतु धेनुः दुग्धहीनः एव इति अवगच्छति, लेकिन गाय जो है वो दूधहीन है ऐसा जान पड़ती है। मल्लिका चंदनम प्रति, मल्लिका जो है चंदन के प्रति नाथ अति अनुचितम कृतम आवाभ्याम यत, कि हम दोनों ने बहुत ही गलत किया है।
मास पर्यंतम धेनुः दोहनं कृतम, कि एक महीने तक गाय का दोहन नहीं किया। सा पीड़म अनुभवती, वह जो है पीड़ा का अनुभव कर रही है। अतएव ताड़यति, इसलिए मार रही है। चंदनः देवी मया अपि मेरे द्वारा भी ज्ञातम यत् जाना गया है कि अस्माभिः सर्वथा अनुचितम एव कृतम यत्, कि हमने हमारे द्वारा सर्वथा अनुचित किया गया है। पूर्ण मास पर्यंतम पूरे मास तक दोहनम न कृतम दोहन नहीं किया। अतएव इसलिए दुग्धम शुष्कम जातम कि दूध जो है वो सूख गया है। सत्यमेव उक्तम सच ही कहा है। कार्यम अद्यतनीयम यत् तद्यतेव विद्यताम विपरीते गति यस्य स कष्टम लभते ध्रुवम। क्या कहा गया है कि यत जो अद्यतनीयम जो आज करने योग्य कार्य कार्य है उसे तत् अद्य विधेयताम आज ही करना चाहिए। यत यस्य गति ही कि यस्य गति ही जिसकी गति विपरीते विपरीत होती है सह वह ध्रुवम निश्चय ही कष्टम लभते कष्ट पाता है। अर्थात आज का काम हमें आज ही करना चाहिए, उसे कल पर नहीं छोड़ना चाहिए। जो कामों को टालता है वह निश्चित ही अनेक कष्टों को पाता है। मल्लिका कहती है आम भर्तः कि हाँ भर्ता सत्यमेव सच है। मेरे मया अपि पठितम यत् कि मेरे द्वारा भी पढ़ा गया है कि सुविचार्यं विधातव्यं कार्य कलांक्षिणः यः करोति विचार्यतेत एतत् स विषेदति मानवः। क्या है कि कल्याणकांक्षिणः कि खुद का भला चाहने वाले के द्वारा कार्यम काम को सुविचार्यम अच्छी तरह सोच समझकर ही विधातव्यम करना चाहिए। यह मानवः जो मानव यह कार्य अविचार्य न कि जो मानव यह कार्य बिना सोचे समझे करता है स विषदति वह दुख पाता है। अर्थात जो कार्य समय पर हो जाता है वही कार्य फलदायक होता है। आज के करणीय कार्य को यदि हम करने के बदले भविष्य में एक साथ करने पर अधिकाधिक फल मिलेगा ऐसा सोचने वाला जो मनुष्य है वो अद्यतनीय मिलने वाले फल को खोकर भविष्य में मिलने वाला जो सुख फल से भी वंचित रहता है। किंतु प्रत्यक्षतया अद्य एव अनुभूतम एतत्, लेकिन प्रत्यक्ष से आज ही यह अनुभव किया है। सर्वे दिनस्य कार्ये तस्मिन्नेव दिने कर्तव्यम, कि सारे दिन का कार्य उसी दिन करना चाहिए। यह एवं न करोति, जो ऐसा नहीं करता है सह कष्टम लभते ध्रुवम, वह निश्चित ही कष्ट को पाता है। जवनिका पत्तम और पर्दा जो है वो गिरता है। सर्वे मिलित्वा गायन्ति, और सभी मिलकर गाने लगते हैं।
क्या कहा है कि आदानस्य प्रदानस्य कर्तव्यस्य च कर्मणः क्षिप्रं क्रियमाणस्य कालः पिबति तद्रसम, कि काल जो है उसका रस जो है वो पी जाता है। तो क्षिप्रम का अर्थ होता है तुरंत, अक्रियमाणस्य नहीं किए गए कार्य को, आदानस्य प्रदानस्य लेने देने और कर्तव्यस्य च जो और करने योग्य कार्य का आ, उसका रस को कालः तद्रसम कालः पिबति, उसका रस जो है वो काल पी जाता है। तद्रसम कालः पिबति। क्या अर्थ हुआ इसका कि हमें किसी से कुछ लेना है या देना है या कोई ज़रूरी जो काम है वो करना है तो उसे हमें तुरंत कर लेना चाहिए। तदरसम, क्योंकि नहीं तो समय जो है उस कार्य के आनंद को का रस जो है वो पी लेता है। तो यहाँ पर हमारे चैप्टर की हिंदी खत्म हो गई है। अगर आपने पार्ट वन की वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो देख लीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा जिससे कि आपको नए नोटिफिकेशन मिलते रहें। और नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिएगा, उसमें हम इस चैप्टर के प्रश्न उत्तर करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।